हाई दिस इस मनीशा सिंग वेलकम बैक तो यूर ओन यूटूब चैनल फ्रेंट्स आई होप यू आर दूइंग वेरी विल और एग्जाम प्रिप्रेशन्स आर अल्सो गोईंग वेरी विल सो आज आही हूँ आप सबी के लिए लेकर एक और गवर्मेंट जॉब के अपडेट जो कि डाइरेक्ट निकल के आ रही है नाबाड की तरफ से ओफिस अटेंडेंट की न्यू वेकेंसी 2024 के रिगार्डिंग देखिए फिंट्स नाबाड जो है नेशनल बैंक फोर अग्रिकल् और रूरल डिवलोपमेंट यानि की क्रीसी और ग्रामील विकास के लिए इस बैंक की अस्थापना की गई थी 1982 में यानि 1982 में इसकी अस्थापना होई थी आपको बताना है कि नाबाड का मुख्याले कहां पर है और अगर आपको नहीं पता तो कोई बात नहीं पता है तो ज क्यांडिडेट अप्लाई करेंगे तो आगे हम इस पोस्ट के उपर कंप्लीट डीटेल्स में डिसकसन करने वाले हैं लेकिन अगर आप चाहते हो इसका ओफिश्यल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके देखना या फिर एक्जाम से लवस वगेरा देखना चाहते हो तो सारी आपको मिलेंगी मेरे टेलीग्राम चैनल पर टेलीग्राम का लिंक आपको डिसक्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो वहां पर आप मुझे फॉलोग कर सकते हो देखिए फ्रेंड्स पोस्ट रहेगा ओफिस अटेंडेंट यानि ग्रूप C की है जिसके लिए मेल फिमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं टोटल सीट निकल के इस बार आपका 108 यानि कि एक सो आठ पदों के लिए आपकी भरती आई है अप्लाई की जो तिथी रहेगी न दो अक्टूबर यानि सेकेंड अफ ऑक्टूबर से ऑनलाइन होना स्टार्ट हो जाएगा और लास्ट डेट त से जल्द अप्लाई कर देना क्योंकि बात में क्या होता है ना कि सारे बच्चे कठे अप्लाई करने लगते तो उस्टें थोरा सर्वर इशू आ जाते तो बच्चे परेशानी में आ जाते कि मेरा फॉर्म अप्लाई होगा की नहीं होगा तो इससे बचने के लिए आप अभ फुल नोटिफिकेशन है वो मैं आपको 2 अक्टूबर को प्रोवाइड करूंगी अधरवाइस जो एक्जाम पैटर्न है शौट नोटिस है वो सारी चीज़े मिल जाएंगे और हाँ जो पिछले साल 19-20 की भरती आए थी ना उसका नोटिफिकेशन मैं डाल दूंगे ताकि आप उससे न सेले बास और जो भी रिक्वार्मेंट्स होते हैं आप देख ले ना न्यू बाले में बस क्या होगा आपका डेट ही ना चेंज रहेगा कि अपलाई का यह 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 बाकी सब सेम ही रहेगा तो आप देख सकते हो ठीक है फ 50 रूपीज यानि 50 रूपीया चार्ज किया जाएगा ज्यादा चार्ज नहीं है यह देखिए अब बात करते हैं एज की लिमिट के उपर लेकिन सबसे पहले जानेंगे कि what will be the cut-off date for age देखिए 1 अक्टूबर 2024 यानि 1 अक्टूबर 2024 के अनुसार 18 to 30 यानि कि 18 से 30 वर्स होना चूट दी जाती है OBC को 3 years का मिलता है तो उनकी लिए है 18 से 30 वर्स जो ACST category वाले है उनको मिलता है 5 years यानि 5 वर्स का तो उनके लिए 18 to 35 यानि 35 वर्स रहेगा I hope age का criteria आप समझ गयोंगे अब आता है the most important thing which is the eligibility criteria और वो क्या decide करता है educational qualification आपका क्या है देखिए friends section की होगे ताप सिर्फ और सिर्फ दस भी pass मांगी गई है मतलब कि आपने 10th pass कर लिया है आपका क्या percentage है ये कोई issue नहीं रहने वाल है 10th pass हो metric pass हो तो आप apply कर सकते हो अब बात करते हैं हम लोग किस का selection process क्या है means कि किन-किन stage से pass out होने के बाद यहां पर आपका selection होता है देखिए friends selection वैसे देखा जाए ना तो 3 stage ही होता है 4th stage बस minor आपका normal सा होता है पहले stage पर आपका prelims exam होता है यानि pre का exam होता है देखिए online exam होगा दोनों ही pre और means दोनों online ह होगा objective type रहेगा आगे इसके उपर हम लोग अच्छे से समझ लेंगे descriptive way में आपको बता दूंगी देखिए prelims होता है आपका qualifying मतलग कि prelims में आपको बस pass करना है merit decide करता है आपका means exam तो means भी क्या है आपका objective रहने वाल है उसके बाद language proficiency test यानि LPT होता है देखिए जब आँ form apply करोगे ना तो ये all India की भरती है लेकिन इंडिया के जो अलग-अलग state है वो सबका language थोड़ा सोता है कहीं पर Hindi English चलता है कई पर Hindi English उर्दू रहता है तो वो लिस्ट आपको मिल जाएगा जो पिछले साल का notification है मैं डालूंगी तो उसमें अभी से आप देख लेना वैसे न्यू वाले में तो आए गाई किसे state का क्या language रहेगा तो उसके according आप seat देखेंगे किस राज में क्या seat है और तो छट जाओगे आगे की process में तो LPT भी pass करना जरूरी होता है जो language proficiency test होती है और यह LPT तक आपका selection process एकदम main होता है इसमें आपको pass करना ही करना है उसके बाद simply आपका documents verify होता है हाँ documents भी आप गलत लेके जाओगे तो आपको वहां से हटा दिया जाएगा लेकिन आपका document सही है तो बस document verify होगा basic आपका medical होगा फिर joining letter आपको hand over किया जाएगा जी नहीं hand to hand नहीं दिया जाएगा medical के कुछ time बाद merit list में आपका नाम हैगा फिर joining letter आपके घर चला जाएगा अब हम लोग बात करेंगे selection process में exam pattern को in detail तो चलिए उसको हम लोग समझ लेते हैं आप देख पा रहे हैं यहां पर आपका 21st October मतलब मान के चलेंगे पूरा October आपका form apply होगा तो इसके दो महीने बाद तो November, December December की last से लेकि जनवरी तक आपका exam हो जाएगा और यह कोई मैं अपने मन से नहीं बता रही हो मैंने पिछले जो भरती आई थी उसकी according में आपको ब पीड को बूस्ट कर लेना अप ठीक है अब बात कर लेता है प्रीलियम्स exam के pattern के उपर online exam होता है जिसमें 120 questions होते है for 120 marks मतलब की per question 1 mark मिलता है and time आपका होते है 90 minutes यानि देर घंटे का exam होगा and there will be negative marking of 1 by 4 means की 0.25 की है negative marking ठीक है subject wise बात करें तो reasoning से 30 questions हो जाएगे mathematics यानि गनित से 30 questions हो जाएगे general awareness जिसमें की GKGS current affairs and science आपको combine करके computer वगएरा सबसे पूछा जाता है 30 questions और हाँ ये नाबाड का paper है तो नाबाड special भी आपको GK पूछेगा तो उससे related भी पढ़के जाना है lastly English language की 30 questions for 30 marks ये आपका exam pattern है 120 प्रस ने 120 नंबर के लिए देर घंटे की परिक्षा होगी prelims only for qualifying है इसका marks आपको merit decide नहीं करेगा लेकिन अगले stage तक आपको जाना है कि नहीं वो जरूर decide करेगा तो इसको भी main मान के ही चलना है इसमें qualify करोगे तभी तो mains में बैठोगे ना आप अच्छा है score करने के लिए previous year का आपको set लगाना है model paper बनाना है और जितना भी subject रता है वो सबका syllabus देखके और त्यारी की speed को boost कर लेना है ठीक है अब बात करते हैं prelims के बात जो आपका mains exam होगा उसके pattern के उपर तो वो भी online होता है और objective type ही होता है इसमें भी आपको 1500 question यानि 150 question होते हैं 150 marks के लिए per question 1 mark मिलता है और time जो होता है ना 120 मिनट यानि की 2 hours 2 घंटे का रहता है negative marking यहाँ पर भी 1 by 4 यानि 0.25 का हो जाएगा subject जो prelims में थे वही mains में रहेंगे पर जैसा कि आपने देखा उसमें 120 question था यहाँ 1500 question है तो बस आपको per subject आपका number of question बढ़ा दिया गया यहाँ पर देखिए reasoning से 35 questions पूछे जाएंगे mathematics के 35 questions पूछे जाएंगे general awareness से भी 35 यानि 35 पूछे लास्टली English language के 35 question देखिए मैंने आपको starting में ही यहाँ पे selection process बताते वक्त बता दिया था कि आपका जो merit बनता है न वो बनता है mains का जो 1500 number है उसके basis पे तो बस इसमें qualify करो और इसमें अच्छा बहुत ही अच्छा score करो कटफ के according तब आपका selection होता है फिर क्या होता है न कि आपका LPT होता है यानि language test किया जाता है कि आपको बोलना आता है कि नहीं जिस राज के लिए आपने अपलाई किया है रही बात exam centers की तो वो all over India में रहता है तो उसके लिए कोई issue नहीं रहेगा जॉब की location आपकी all over India में रहेगी अब बात करते हैं what salary will you get after your selection देखिए selection की जस्ट बाद ही आपको 35,000 रुपए से सुरुआत की जाती है salary की मतलब की 10 वी पास भरती है office attendant की क्यूंकि आपका नवाड में हो रहा है जो की आपका इंडिया का सरकारी bank है permanent job रहेगा इसके लिए आपको 35,000 पर महीने से सुरुआत की जाती है तो जब सुरुआत में ही आपको 35,000 देखिए तो बाद में बरते बरते salary क्या होगा यह तो आप भी अनुमान लगा सकते हैं अब जैसा की इससे related मैंने आपको सारी जानकारी दे दी बट यह starting में मैंने आपको बताया था कि नाबाड का क्या हुआ था नाबाड की का मुख्याल है मुंबाई में situated है और इस पोस्ट के रिगार्डिंग complete details आपको मिल गई होगी आप भी कुछ doubt and confusion है तो कोई hesitate नहीं करना है comment करके query को solve कर लेना है otherwise वीडियो अच्छी लगी हो useful लगी हो तो एक like कर देना है आपने friends के साथ भी share कर देना है और हाँ मेरे चैनल को subscribe करके notification bell all पर set करके जाना है ताकि सारी new job की update सबसे पहले आप तक पहुंच सके तो मिलोंगे फिर से किसी government job की update को लेके till then stay tuned bye bye take care